हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो हम लोग जो है अभी क्या कर रहे हैं कि BPSC के लिए अभी क्या कर रहे हैं कि एमसीक्यू लगा रहे हैं। ये जो एमसीक्यू किस चीज़ का है तो आपको याद रखना है कि Bihar Special का लगा रहे हैं। हम लोग जानते हैं कि BPSC का कोई भी एग्जाम होता है तो क्या होता है कि 20 प्लस क्वेश्चन क्या ले लेता है कि Bihar Special से ले लेता है, और Bihar Special का जो होता है क्वेश्चन सारे पेपर से ईजी होता है। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी ये सब देखिएगा तो उससे ईजी होता है। इसका क्वेश्चन छूटता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। हम लोग 15 से 16 क्लास लगा चुके हैं, अगर नहीं देखें तो जाकर देख लीजिएगा। 340 क्वेश्चन लगा चुके हैं, जाकर सारा देख लीजिएगा। ठीक है, ये कहाँ से लिया जा रहा है तो BPSC का जितना भी तरह का एग्जाम होता है, चाहे तो असिस्टेंट का लेता है, सीएससी का, पहले सीडीपीओ का अलग से लेता था, सबका इसमें पीवाईक्यू है। साथ ही साथ इसमें इंपॉर्टेंट जितना भी एमसीक्यू बनेगा उसको इसमें शामिल कर लिया जाएगा। एग्जाम के पहले सारा खत्म हो जाएगा, तो आपको टेंशन नहीं लेना। Bihar Special को भी पढ़ा दिया गया है। ठीक है, अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है कि टेलीग्राम का लिंक दिया होता है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाइएगा, सारा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं रिवीजन के लिए। तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना, पीडीएफ का टाइम टू टाइम सारा पीडीएफ डाल दिया जाता है। ठीक है, तो चलिए आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, कमेंट करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। तो जो आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, हम लोग 340 क्वेश्चन लगा चुके हैं तो आज 341 नंबर से लगाएंगे। तो आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि महात्मा गांधी ने प्रथम सत्याग्रह बिहार में किस स्थान पे किए थे, ये आपसे पूछ रहा है। तो चंपारण में किए थे, चिरांद में किए थे, पटना में किए थे या सोनपुर में किए थे, कहाँ पे किए थे ये आपसे पूछ रहा है। एक्चुअली में जो महात्मा गांधी ने जो प्रथम सत्याग्रह किए थे बिहार में नहीं बल्कि पूरे इंडिया में प्रथम सत्याग्रह था इनका। ये जो कहाँ पे किए थे तो आपको याद रखना है कि चंपारण में किए थे 1917 ईस्वी में, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। इसके बैकग्राउंड से चलते हैं क्योंकि यहाँ से बहुत तरीका से क्वेश्चन बनाता है BPSC, तो सारा आज के बाद क्वेश्चन एक भी नहीं छूटेगा। सबसे पहले याद रखना है कि 1916 ईस्वी में क्या हुआ कि लखनऊ अधिवेशन हुआ कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का क्या हुआ कि लखनऊ में अधिवेशन हुआ। कभी-कभी ये पूछ लेता है कि लखनऊ में जो अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का 1916 ईस्वी में, उसका अध्यक्ष कौन थे, तो आपको याद रखना है कि अंबिका चरण मजूमदार क्या थे कि उसके अध्यक्ष थे, ये बात आपको याद रखना है। तो इससे रिलेट क्यों होता है तो आपको याद रखना है कि राजकुमार शुक्ल नाम के एक आदमी थे, वो क्या हुआ कि लखनऊ अधिवेशन में महात्मा गांधी जी से मिले और महात्मा गांधी जी से मिले और चंपारण में जो प्रॉब्लम था उसके बारे में बताएं और उनको बुलाएं, मतलब आमंत्रण किए और गांधी जी यहाँ पर आए भी। ये भी बात आपको ध्यान में रखना। 1916 ईस्वी में मिले थे, आमंत्रण किया और 1917 ईस्वी में आए और ये सत्याग्रह हुआ। इतना तो आपको ध्यान में रखना है। फिर क्या हुआ था कि यहाँ पर प्रॉब्लम क्या था तो आपको याद रखना है कि चंपारण में क्या था कि अगर किसान के पास 20 कट्ठा जमीन था तो उस पर 3 कट्ठा में कम से कम नील का खेती करने के लिए जबरदस्ती किया जाता था। किससे?
किसानों से कौन करता था? तो ब्रिटिशर लोग करता था। अनिल का खेती जो था किसान लोग नहीं करना चाहते थे, क्योंकि नील का खेती करने से क्या हो जाता था, सारा जमीन क्या हो जाता था कि बंजर हो जाता था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो कोई किसान क्यों खेती करना चाहेगा, लेकिन ब्रिटिशर से इससे फायदा था क्योंकि उसको कलर चाहिए था, क्योंकि जो इंडस्ट्री था टेक्सटाइल का, जो कपड़ा उद्योग का, उसमें कलर का जरूरत पड़ता था, तो उसके लिए नील का खेती करवाता था और किसान लोग को करना नहीं था क्योंकि भूमि बंजर हो जाता था। तो इसी कॉन्फ्लिक्ट को खत्म करने के लिए महात्मा गांधी को बुलाया गया, ठीक है, उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। इसको नील आंदोलन से भी जानते हैं और साथ ही साथ इसको तीन कठिया आंदोलन से भी जानते हैं। ये भी बात आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन अभी बना लेता है बतख मियाँ के बारे में कि इनको कौन बचाया था जब चंपारण सत्याग्रह में आए थे, तो बतख मियाँ। स्टोरी क्या है कि जब ये आए थे महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी आए उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में, तो इनको क्या हुआ कि दूध पिलाकर, दूध में जहर मिलाकर क्या था कि इनको मारने का प्लान था। किसके थ्रू? तो ब्रिटिशर ये सोचा था। और जो बतख मियाँ थे वो क्या थे कि रसोइया थे, मतलब जो खाना बनाने वाला होते हैं ना वो थे। ये बात आपको ध्यान में रखना है। और उन्हीं को ये काम दिया गया था कि उनको दूध दे देना है और वो क्या हो जाएंगे कि मर जाएंगे पीकर, उसमें जहर था। लेकिन ये काम नहीं करते हैं बतख मियाँ और उनको क्या करते हैं कि बचा देते हैं। इसीलिए जो BPSC है दो बार से, पिछले बार से एक क्वेश्चन भी पूछा था, ये बात भी आपको ध्यान में रखना, तो यहीं से रिलेट होता है, ठीक है। तो चलिए इतना चीज याद रखते हैं तो क्या होता है कि आपका क्वेश्चन नहीं छूटता है। तो मतलब महात्मा गांधी का अगर भारत में प्रथम सत्याग्रह था तो उन्नीस सौ पंद्रह या उन्नीस सौ सोलह ईस्वी के पहले कहाँ थे, ये भी आपको जानना पड़ेगा। तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में क्या हुआ कि ये साउथ अफ्रीका गए थे, ठीक है। साउथ अफ्रीका किस लिए गए थे? तो एक केस लड़ने के पर्पज से गए थे। एक्चुअली में तीन काम अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था, तीनों काम याद रखना है। महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका गए, एनी बेसेंट जो थी क्या हुआ थी, इंडिया आई थी, ये बात आपको याद रखना है। जो एनी बेसेंट कौन थी, तो जो होम रूल रूल हुआ था ना इंडिया में, उसमें बहुत बड़ा भूमिका निभाई थी। साथ ही साथ ये भी याद रखना है कि अगर पूछ ले कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष पूछे तो आपको एनी बेसेंट के बारे में बताना है। लेकिन अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस का पूछ ले कि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थे, तो सरोजिनी नायडू थी, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तीसरा काम क्या हुआ था अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, तो शिकागो गए थे कौन, तो स्वामी विवेकानंद, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में क्या था कि साउथ अफ्रीका से लौट कर आए थे महात्मा गांधी, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका कि बिहार राज्य में आर्यों का आगमन किस काल में हुआ, ये आपसे पूछ रहा है। तो उत्तर वैदिक काल में हुआ, ऋग वैदिक काल में हुआ, महाजनपद काल में हुआ या उपयुक्त में से सही। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि उत्तर वैदिक काल में हुआ था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। पहले ऋग वैदिक काल चला तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेके एक हज़ार ईसा पूर्व तक चला था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और एक हज़ार से लेके 600 जो ईसा पूर्व का जो बीच का जो समय है ना, वो उत्तर वैदिक काल में माना जाता है। और जो अथर्ववेद है उसमें ये साक्ष्य मिलता है कि उत्तर मतलब आर्यों का आगमन हुआ था। और अथर्ववेद का जो रचना हुआ था, क्या हुआ था कि ऋग वैदिक काल के बाद हुआ था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। तो अथर्ववेद में साक्ष्य मिलता है कि उत्तर वैदिक काल में आर्यों का आगमन हुआ था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। आर्य लोग जो थे मिडिल ईस्ट से इंडिया आए थे, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, क्योंकि ये भी सवाल पूछते रहता है आर्यों का मतलब क्या होता है, तो श्रेष्ठ होता है, खुद को वो श्रेष्ठ समझते थे, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन का है कि कौटिल्य का जो पुस्तक था अर्थशास्त्र, वो किस विषय पर आधारित था, ये आपसे पूछ रहा है। तो आर्थिक संबंध से था, विषय विदेश नीति से था, मतलब कि फॉरेन पॉलिसी से था, शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास से था, या धन संचय से था। तो आपको याद रखना है कि जो ये अर्थशास्त्र लिखा हुआ है ना, इससे कभी भी नहीं कंफ्यूजन में आना है कि ये इकोनॉमिक्स से रिलेट करेगा, ये बिल्कुल गलत है ये दोनों, ठीक है। ये जो है रिलेट किससे करता है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव से करता है, प्रशासन से करता है, शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास से करता है। अगर BPSC का आपका रिजल्ट होगा तो वहां पे अर्थशास्त्र के बारे में पढ़ाया भी जाएगा, ठीक है। तो ये किससे रिलेट करता है, तो आपको याद रखना है कि शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास से ये जुड़ा हुआ है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। कौटिल्य को विष्णुगुप्त के भी नाम से जानते हैं, चाणक्य के भी नाम से जानते हैं। ये कौन थे, तो आपको याद रखना है कि चंद्रगुप्त मौर्य का एक गुरु जी थे, मतलब कि उनके शिक्षक थे, और उन्हीं ने ये जो है चंद्रगुप्त मौर्य को क्या किए थे कि शिक्षा दिए थे और सहायता किए थे, और उन्हीं के सहायता से मतलब कौटिल्य के सहायता से ही क्या हुआ था कि चंद्रगुप्त मौर्य जो थे नंद वंश के खत्म करके क्या किए थे कि मौर्य वंश का स्थापना किए थे मगध में। ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। उस समय नंद वंश पर कौन राजा था, तो आपको याद रखना कि धनानंद क्या था कि राजा था, उसी को मारकर क्या किए थे कि ये जो है मतलब कि मौर्य वंश का स्थापना किए थे, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार आने वाले महत्वपूर्ण चीनी यात्री का नाम बताइए, ये आपसे पूछ रहा है। तो फाहियान, ठीक है, युआन चांग, इत्संग, इनमें से सभी एक कौन कौन थे ये आपसे पूछ रहा है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है, उपयुक्त में से सही। युआन चांग कौन थे, तो आपको याद रखना है कि ये जो थे इनका नाम क्या था दूसरा, तो हेनसांग के भी नाम से जाने जाते थे, जो हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। ये तीनों जो यात्री थे किस लिए आए थे, तो नालंदा विश्वविद्यालय में आए थे, नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा लेने के लिए आए थे। यहाँ पर बौद्ध दर्शन का क्या था कि बहुत बड़ा पूरे वर्ल्ड में विख्यात पढ़ाई होता था नालंदा विश्वविद्यालय में, जिसको बख्तियार खिलजी क्या है कि बारह सौ ईस्वी के करीब करीब क्या किया था कि जला दिया था, आग लगा दिया था और उसको तोड़ फोड़ कर दिया था, ठीक है। तो उसी में ये सब क्या किए थे कि पढ़ने के लिए आए थे, ये बात आपको ध्यान में रखना। और ये तीनों चीनी यात्री थे। अगर फयान के बारे में देखें तो ये जो आपको लिखा हुआ ना शिष्य, ये किसके शिष्य थे ये पूछ लेता है, तो कुमार का शिष्य थे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। कुमार एक क्या थे कि शिक्षक थे, उन्हीं के शिष्य रहे थे, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। और एक किसके शासनकाल में आए थे तो आपको याद रखना है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आए थे, जो गुप्त वंश के शासन शासक थे, ये भी बात आपको याद रखना है। पांचवी शताब्दी में आए थे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। हेनसांग जिनका युआन चांग भी नाम है, तो ये कब आए थे तो आपको याद रखना है कि ये 402 ईस्वी में आए थे, ठीक है। कहीं कहीं पे तीन सौ निन्यानवे ईस्वी लिखा रहेगा, तो तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में एक्चुअली वो निकले थे, लेकिन 402 ईस्वी में यहाँ पे पहुंचे थे, ये बात आपको याद रखना है। पंद्रह साल तक करीब करीब रहे थे और यहाँ से शिक्षा लिए थे। किसके शासनकाल में आए थे तो हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे, ये भी बात आपको याद रखना है। और ये भी जो इतिसंग है, ये भी एक चीनी यात्री थे जो 675 ईस्वी में आए और ये नालंदा विश्वविद्यालय और साथ ही साथ विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो आपका भागलपुर में है, वहां पर क्या किए थे कि दोनों जगह आके शिक्षा लिए थे। तो इतना बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में बुद्ध की जो ताम्र मूर्ति है वो कहाँ से प्राप्त हुई थी, ये आपसे पूछ रहा है। तो वैशाली से हुआ था, बोधगया से हुआ था, दीदारगंज पटना से हुआ था या सुल्तानगंज भागलपुर से हुआ था। तो आपको याद रखना है कि ये सुल्तानगंज कहाँ से हुआ था, तो भागलपुर में हुआ था। जब ब्रिटिशर लोग क्या कर रहा था कि Railway लाइन बिछा रहा था ना, तो उसी समय खुदाई के समय क्या था कि ये मिला था। ये बहुत ज़्यादा भारी था, करीब करीब 400 केजी का था, जो अभी कहाँ पे है तो इंग्लैंड में है। इंग्लैंड अपना संग्रहालय में जाके रख दिया है, ठीक है। यहाँ से बहुत सारा इंग्लैंड जब राज्य कर रहा था तो सामान ले गया, ठीक है, बहुत बड़े बड़े राजाओं के, और क्या कोहनूर हीरा भी जैसे देखते होंगे कि अभी उसी के पास है, तो वो सब ले गया है और क्या किया है कि अपना संग्रहालय में रख लिया है। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में जब भागलपुर जिले में सुल्तानगंज के समय, सुल्तानगंज में क्या था कि ईस्ट इंडियन Railway का निर्माण हो रहा था, तो उसी खुदाई में बुद्ध जी का, महात्मा बुद्ध का प्रतिमा मिला था। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये जो अभी कहाँ पे है तो ब्रिटिश संग्रहालय में रखा हुआ है। और एक बताया जाता है कि चार सौ से क्या है कि सात सौ ईस्वी के बीच में काल के बताया जाता है, जो करीब करीब आपको याद रखना है कि 400 किलोग्राम का था, 400 केजी का था, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का विस्तार में क्या सहायता किया है। मतलब कि जब ये आर्य लोग विस्तार कर रहे थे तो कृषि, व्यापार, साम्राज्य विस्तार, लोहे का उपयोग, क्या इसमें पूर्ण रूप से इसको सहायता किया था कि आर्य लोग जो था बिहार सहित पूर्वी भारत में विस्तार अपना किया। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि लोहे का उपयोग, ये जो है लोहे का हथियार में उपयोग करने लगा था, जिस कारण से क्या हुआ था बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का विस्तार में बहुत बड़ा सहायता निभाया। और हम लोग जानते हैं कि जो छोटा नागपुर पठार है वहां से लोहा प्राप्त इजी तरीका से हो जाता था और लोहा का उपयोग करके क्या किया कि पूर्वी भारत और बिहार के एरिया में ये अपना आर्य लोग क्या किया था कि विस्तार किया था। ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में कौन सा राज्य उत्तर वैदिक काल का एक महत्वपूर्ण राज्य है, ये आपसे पूछ रहा है। तो विदेह है, मगध है, अंग है या बजी है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि मगध है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। मगध का स्थापना कौन किया था ये आपसे पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है कि बृहद्रथ। बृहद्रथ ने अब स्थापना किए बृहद्रथ वंश का, और वो कौन थे ये मत समझिएगा कि मौर्य काल के अंतिम राजा थे, ठीक है। ये कौन थे बृहद्रथ, तो आपको याद रखना कि जरासंध के पिताजी थे। जरासंध के पिताजी का भी नाम क्या था, तो बृहद्रथ ही था। और मौर्य वंश का अंतिम राजा का भी नाम क्या था, तो बृहद्रथ ही था। ये भी बात आपको याद रखना है। लेकिन जैसे ही पूछ ले कि वास्तविक संस्थापक कौन थे आपका मगध का, तो आपको याद रखना कि बिंबिसार थे। बिंदुसार नहीं, बिंबिसार, जो हर्यक वंश से रिलेट करते थे, उनको क्या माना जाता है कि मगध का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। और साथ ही साथ आपको याद रखना है कि ये जब हर्यक वंश का जब स्थापना किए थे बिंबिसार, मगध का स्थापना किए थे, तो राजगीर का अपना क्या थे कि राजधानी बनाए थे। ये भी बात आपको याद रखना है। और इन्हीं का जो पोता हुए उदयन, जो अजातशत्रु के पुत्र थे, वो क्या किए थे कि राजगीर से राजधानी हटा के पटना मतलब कि पाटलिपुत्रा किए थे। ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। तो इतना आपको याद रखना है। तो उत्तर वैदिक काल का कौन वो जगह था, तो आपको याद रखना है मगध। ये बात आपको ध्यान में रखना है, जो अथर्ववेद में उसका क्या है कि साक्ष्य मिलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार की चक्रवर्ती देवी किस शैली की प्रमुख चित्रकार थी, ये आपसे पूछ रहा है। तो मधुबनी पेंटिंग से, मंजूषा शैली से, पटना शैली से या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि मंजूषा शैली से चक्रवर्ती देवी क्या थे कि ये रिलेट करते थे। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर चक्रवर्ती देवी के बारे में जाने तो ये जो किस मतलब चित्रकला से रिलेट करते थे, संबंध रखते थे, तो आपको याद रखना है कि मंजूषा चित्रकला से ये संबंध रखते थे। ये बात आपको ध्यान में रखना है। मंजूषा कला जो है लोक गाथा बिहुआ बिसहरी पर आधारित बिहार के भागलपुर के क्या है कि क्षेत्र का एक लोक कला है। ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में सरकारी प्रयासों से क्या हुआ था कि ये चित्रकला क्या हुआ कि प्रकाश में आया। ये बात आपको ध्यान में रखना है, जिसमें चक्रवर्ती देवी महत्वपूर्ण योगदान निभाई थी। ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। जो भागलपुर के क्षेत्र में क्या है कि ये ज्यादा तक फैला हुआ है, ये भी बात आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन सा महाजनपद जो है वर्तमान में बिहार के क्षेत्र में स्थित नहीं था, ये आपसे पूछ रहा है। तो वत्स था, बजी था, मगध था या अंग था। तो इसका जो सही उत्तर क्या है आपको याद रखना है कि वत्स है।
ये जो वत्स था अभी जो है यूपी के इलाहाबाद जो एरिया पड़ता ना उस क्षेत्र में पड़ता था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। इसका राजधानी कभी कभी पूछ लेता तो कौशाम्बी इसका राजधानी था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। बजी जो था आपको याद रखना है कि वैशाली वाले क्षेत्र में पड़ता था बिहार के, ये बात आपको याद रखना है। मगध जो है पाटलिपुत्रा पटना और गया के क्षेत्र में पड़ता था, ये भी बात आपको याद रखना है। और अंग जो है भागलपुर और जो है आपका मुंगेर वाला जो क्षेत्र है उस वाले क्षेत्र में पड़ता था, तो इतना आपको ध्यान में रखना है। हम लोग जानते हैं कि सोलह महाजन पद था, सोलह महाजन पद में से ये जो वत्स था वो कहाँ पे था, तो इलाहाबाद के क्षेत्र में एक केंद्रित था और कौशाम्बी इसका क्या था कि राजधानी था, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में Arabic and Persian research institute स्थित है कहाँ पर, ये आपसे पूछ रहा है। तो वैशाली में है, भागलपुर में है, पटना में है, मुंगेर में है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि आपको पटना में, इतना ही सिर्फ याद रखिएगा क्योंकि ये जो क्वेश्चन पूछता है ना इतना ही पूछता है। Arabic and Persian research institute कहाँ पर स्थित है, तो आपको याद रखना है कि ये पटना में है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। मिथिला संस्कृत विद्यापीठ का स्थापना कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो आपका उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ इक्यावन में या उन्नीस सौ बावन में। तो इसका जो सही उत्तर क्या है आपको, इसका जो सही उत्तर है क्या आपको, तो आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन में मिथिला में एक किस क्षेत्र में कहाँ पे हुआ था, तो दरभंगा में हुआ था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय का कहाँ पर है, ये आपसे पूछ रहा है। तो पूसा समस्तीपुर में, मधेपुरा में, कंकड़बाग पटना में या दरभंगा में है। तो आप हमेशा सुनते रहते होंगे कि ये जो है पूसा समस्तीपुर में है, ठीक है। उन्नीस सौ तीन ईस्वी में क्या है कि ये ब्रिटिश के द्वारा ये बनवाया गया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। बहुत पुराना विश्वविद्यालय है और यहाँ पर जो है एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ाया जाता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। क्या अगर पूछ ले कि जब ये स्थापना हुआ था तो इसका पूरा नाम क्या था, तो आपको याद रखना कि इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका नाम था, जो उन्नीस सौ तीन में ब्रिटिश काल में हुआ था, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पे होता है या किस जिला में होता है, ये आपसे पूछ रहा है। तो पटना में होता है, किशनगंज में होता है, दरभंगा में होता है, भागलपुर में होता है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि आपका किशनगंज में होता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये जो मैप है, मैप में ये जो किशनगंज है यहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश होता है बिहार में, दो सौ बारह सेंटीमीटर तक क्या हो जाता है कि यहाँ पे बारिश हो जाता है, ठीक है। सबसे कम बारिश कहाँ पे होता है, तो ये औरंगाबाद में होता है, ये भी बात आपको याद रखना है। सबसे गर्म जगह कौन सा है, तो आपका गया है, ये बात आपको याद रखना है। तराई का क्षेत्र पूछ लेता है कभी कभी कि कौन सा तराई का क्षेत्र, किसे तराई का क्षेत्र कहते हैं, तो ये जितना भी नेपाल से बाउंड्री जो टच करता है, सात जिला बाउंड्री टच करता है, और ये सातों जिला में क्या है कि जो है तराई का क्षेत्र इसको बोलते हैं। तो कौन कौन सा है, तो पश्चिमी चंपारण है, पूर्वी चंपारण है, सीतामढ़ी है, मधुबनी है, सुपौल है, अररिया है और किशनगंज है। इतना बात आपको याद रखना है, किशनगंज में सबसे ज्यादा बारिश होता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए।
अगला क्वेश्चन क्या है कि मुकुंद जो कुंड है वो कहाँ पर स्थित है, ये आपसे पूछ रहा है। तो मनेर में है, राजगीर में है, बिहार शरीफ में है, फुलवारी शरीफ में है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है आपको याद रखना है कि ये राजगीर में स्थित है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये जो है ऑप्शन यहाँ पर गलत है, इसका जो है किशनगंज है। ये जो है पीडीएफ जब डालेंगे तो उसको क्या कर देंगे कि सही कर देंगे, ठीक है। तो जो मुकुंद कुंड है वो कहाँ पर स्थित है, तो आपको याद रखना है कि ये जो स्थित है आपका राजगीर में है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बोध गया में महाबोधि जो मंदिर है वो कहाँ बनाया गया था, ये आपसे पूछ रहा है। तो गौतम बुद्ध के मृत्यु जहाँ पर हुआ था वहां बनाया गया था, गौतम बुद्ध ने जहाँ पर ज्ञान की प्राप्त किए थे वहां पर बनाया गया, या गौतम बुद्ध ने जहाँ पर अपना प्रथम प्रवचन दिए थे वहां पे, या जहाँ पे गौतम बुद्ध पैदा हुए थे। तो इनका मृत्यु तो कहाँ पे हुआ है, तो कुशीनगर में हुआ है जो यूपी में स्थित है। ज्ञान का प्राप्ति जो हुआ था इनका बोध गया में हुआ था, जो एक पीपल के वृक्ष के नीचे हुआ था, निरंजना नदी जिसको फल्गु नदी के भी नाम से जानते हैं वहां पे हुआ था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो इसका जो सही उत्तर क्या हो जाता है कि इनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ था, मतलब कि बी ऑप्शन सही है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। बुद्ध का जो प्रथम प्रवचन था ये कहाँ पे था, तो आपको याद रखना है कि सारनाथ में क्या किए थे कि अपना प्रथम प्रवचन दिए थे, जो यूपी में ही स्थित है, ये भी बात आपको याद रखना है। और ये पैदा कहाँ पे हुए थे, तो नेपाल के लुम्बिनी में हुए थे, तो ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किस नगर से महात्मा बुद्ध का जो है घनिष्ठ संबंध रहा है, राजगीर से, बोधगया से, वैशाली से या सभी से। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि बोधगया से, और बोधगया में क्यों, क्योंकि इनका ज्ञान की प्राप्ति हुआ था, जो अभी हम लोग जान रहे थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में चिरांद और चेचर के से जो क्या है कि कुछ अवशेष मिला है प्राचीन काल के, वो किस युग का अवशेष है, ये आपसे पूछ रहा है। तो नव प्रस्तर का है, मध्यवर्ती प्रस्तर का है, या मध्य प्रस्तर से का है, या पूर्व प्रस्तर का है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि नव प्रस्तर युग का जो है ये, ये क्या है कि यहाँ से अवशेष मिला है चिरांद और चेचर से, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि मौर्यकालीन स्थापत्य कला जो है उसका साक्ष्य प्राप्त हुआ है, पाटलिपुत्र से हुआ है, बराबर से हुआ है, राजगीर से हुआ है, या सभी से हुआ है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि ये सभी से हुआ है। पाटलिपुत्र से हम लोग जानते हैं कि कुम्हरार से जो है चंद्रगुप्त मौर्य का जो है किला का अवशेष प्राप्त हुआ है, जो लकड़ी का बना हुआ था। बराबर से हम लोग जानते हैं कि मौर्य काल के जो एक दशरथ जो इसका अशोक का पौत्र था, वो क्या किया था कि वहां पे जो है बौद्ध भिक्षुओं को रहने के लिए क्या करवाया था, तो वो जो है पहाड़ को तोड़वा कर मतलब गुफा बनवाया था, ये बात आपको याद रखना। और अशोक ने भी बनवाए थे। राजगीर से भी क्या है कि प्राप्त हुआ है, तो इतना बात आपको ध्यान में रखना है, ये तीनों जगह से प्राप्त हुआ है, तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किए थे जिसका नाम क्या था, ये जो है 2018 में तिरसठवीं BPSC में पूछा था क्वेश्चन। जन क्रांति नाम था, हुंकार नाम था, कृषक समाचार था या विद्रोही था।
उपयुक्त में से सभी और उपयुक्त में से कोई नहीं, पहले पांचवा ऑप्शन रहता था जो अभी हट गया है, ठीक है। तो ये ऑप्शन का भी कोई मतलब नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि हुंकार ये क्या करते थे कि प्रकाशित किए थे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। स्वामी सहजानंद जो सरस्वती थे, बिहार के एक बहुत जो है बड़े क्या है कि ये जो है स्वतंत्रता सेनानी रहे और साथ ही साथ किसान आंदोलन में इनका बहुत बड़ा भूमिका रहा है, जो सवाल हमेशा बनते रहता है। बिहटा में क्या किए थे कि किसान सभा को औपचारिक स्थापना किए थे, ये भी बात आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार के किस तुर्क राजवंश के अभिलेख प्राप्त हुए हैं, ये आपसे पूछ रहा है। तो ममलुक वंश का, खिलजी वंश का, तुगलक वंश का या उपयुक्त में से सभी। तो इसका जो सही उत्तर क्या है कि तुगलक वंश का जो है प्राप्त हुआ है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। गयासुद्दीन तुगलक जो था, आपको याद रखना है कि तुगलक वंश का स्थापना किया था 1320 ईस्वी में, किसको मारकर, तो खुसराव खान को अंत करके 1320 ईस्वी में ये जो है गयासुद्दीन तुगलक तुगलक वंश का स्थापना किया था। और इसका अंतिम अभियान पूछ ले तो बंगाल पर विजय था, ये भी पूछते रहता। और 1324 ईस्वी में बंगाल बिहार का ये सैन्य अभ्यास भेजा था, सैन्य अभियान भेजा था, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो क्या करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। जो भी बाकी का क्वेश्चन है उसको जल्दी से जल्दी हम लोग खत्म कर लेंगे। और जो हिस्ट्री का जो चैप्टर रुक गया था पढ़ाने के बीच में, वो क्या करेंगे कि अब उसको शुरू कर देंगे और हिस्ट्री का भी जल्दी से जल्दी खत्म करके हम लोग पॉलिटी को शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।